Pet Guruji में दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों अगर आपको finches का सेटअप बनाना है तो कैसे घर के अंदर बनाया जा सकता है। घर के बाहर कई लोगों के घरों में बरामदे होते हैं, अगर आपका पर्सनल घर है, कई लोगों के घर में बालकनी होती है, तो आप लोग जो हैं देखिए माज भाई ने बहुत खूबसूरत सेटअप बनाया है। पिछला वीडियो हमने Pet Guruji पर और पेट गुरु अज्जू भाई पर डाला था कि इनका ऊपर का सेटअप जो है वो निकालना है, तो वो वीडियो नहीं देखा, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर देखिए। लेकिन ये जो है सिर्फ इन्होंने शौक से रखा है। तो माज भाई से बात करते हैं और फिर देखते हैं इसमें कौन सी कौन सी finches है।
इसमें अपने पास ब्लैक चीक है, टू बी है, थ्री बी है और दो तीन बंगाली रखी है। उन लोग के बच्चे बंगाली फिंच जो है वो बड़ी कर दी है।
हम्म।
ब्लैक चीक है, टू बी है, थ्री बी है, बहुत सब सब म्यूटेशन फिंच उसमें रखी हुई है अपने।
हम्म।
और ये शौक मतलब अपने ये शौक ख़त्म नहीं करने का है, ये शौक अपना जारी रहेगा इंशाल्लाह।
तो दोस्तों देख सकते हैं कितने खूबसूरत लग रहे हैं, सब में Breeding Progress भी लग रही है। इसका जाने का रास्ता पीछे से है ना?
हाँ, वो डबल गेट है, वो बाहर से ही है, लॉक लगा हुआ है आपको, या मतलब एक ही बार दिन में अंदर आते जाते हैं।
ठीक है, तो ये देखिए यहाँ से देख रहे हैं, हम बाहर से भी देखेंगे अभी। तो इस तरीके से आप लोगों लोग जो है अपने घर में बना सकते हैं finches के लिए। तो अब दोस्तों देखिए व्यू कैसा आ रहा है। लोग मछली घर तो ऐसा रखते हैं, लेकिन finches का घर भी ऐसा मैंने कई जगह पर देखा है। और फिंचिस बर्ड ऐसा है दोस्तों, इससे कोई बदबू आपके घर में नहीं आएगी। finches है, बजीज है, उनकी पोटी जैसे ही सूखती है, जैसे ही गिरती है वो सूख जाती है, तो कोई बदबू वगैरह ऐसा कोई नहीं है। और सफाई भी एक महीने में एक बार करेंगे तो चलेगा। तो इस तरीके से बनाया जा सकता है एक अच्छा सेटअप, जिसको आप बर्ड के पास बैठेंगे तो आपको लगेगा कि मैं कहीं अलग ही दुनिया में बैठा हूँ और आप अपने आप को एक अच्छा सा फील करेंगे। देखिए इन्होंने बल्ब भी लगाया, अगर ठंडा होती है तो ये बल्ब जला सकते हैं, जिसकी वजह से इनको गर्माहट हो सकती है। ठीक है, तो ऐसा ही कुछ एनक्लोजर आप लोग गोल्डन फिंच के लिए भी बना सकते हैं। लेकिन गोल्डन फिंच जो है वो बहुत कमज़ोर बर्ड है। गोल्डन फिंच है, आउल फिंच है, ये सब बहुत कमज़ोर है। अब चलिए दोस्तों नज़दीक से इन finches को देखते हैं, क्या खूबसूरत सेटअप बनाया है। ये माज भाई जो है बहुत मेहनत करके ये सेटअप दोस्तों बनाया है। बाहर से भी हम देखेंगे कि सेटअप कैसा है, लेकिन आप अभी यहाँ से देख लीजिए। छोटी छोटी सी मटकी से आपका काम चल जाएगा। चालीस पचास रुपए की एक मटकी, तीस रुपए की, पच्चीस रुपए की मटकी मिलती है। ये देखिए, तो बहुत अच्छा सेटअप लगा। हमने सोचा कि ये सेटअप का वीडियो अलग से बनाया जाए, ठीक है। और ये finches तो दोस्तों जनरली ब्रीड कर लेती हैं। बाकी जो आउल फिंच है उसके लिए आपको ह्यूमिडिटी कंट्रोल करनी पड़ेगी, टेम्परेचर कंट्रोल करना पड़ेगा, तब जाके अच्छी ब्रीड करेंगी। चलिए अब पीछे चलते हैं। अब दोस्तों देखिए घर के अंदर हम यहाँ से देख रहे थे, ठीक है। ये इनका माशाल्लाह बहुत बड़ा घर है, ठीक है, अच्छी प्रॉपर सोसाइटी है। तो ये देखिए बरामदा घर के बिल्कुल पीछे छोटा सा गलियारा होता है, वहाँ है। तो पहला जो गेट बनाया है इन्होंने, वो गेट बनाना ज़रूरी है, क्योंकि ये छोटा परिंदा है, आप नीचे से घुसने गए वो नीचे से निकल जाएगा। तो पहला ये गेट है।
आप गेट में जाकर अंदर खड़े रहेंगे, ये वाला गेट बंद करेंगे और फिर दूसरे गेट में बाहर जाएंगे, तब जाकर आपका जो बर्ड है वो सेफ रहेगा, वो कहीं बाहर नहीं जा सकता। अगर, अगर गलती से बाहर निकल भी गया तो वो इस छोटे से गलियारे में ही रहेगा, जिससे आप पकड़ के उसको अंदर डाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, है ना। चलिए अब दोस्तों हम इनकी दुनिया में आ चुके हैं। देखिए अंदर, बिल्कुल ही अंदर, और ये घर आप देख सकते हैं, पीछे की तरफ घर है, ठीक है। तो ऐसा कुछ बनाएंगे आपको बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। इसमें कुछ मटकियों में कुछ तो होगा ही, देखते हैं। तो यहाँ पर अंडे आपको दिख रहे होंगे दोस्तों, देखिए यहाँ पर अंडे हैं, ठीक है, ये खाली है। तो अब इनको हम ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करते, हमारा मकसद था Breeding Progress तो इसमें होगी ही दोस्तों, धाकड़ होगी, तो अच्छी फ्लाइंग भी मिलती है इनके लिए और अच्छा एटमॉस्फेयर भी है, तो ये ब्रीड तो अच्छी करेंगी ही। अलग अलग किस्म की फिंचेज हैं इनके पास। ये छोटा सा देखिए इन्होंने कुंडा भी भर के रखा है, ठीक है। पानी भी, नहाने की बड़ी शौकीन होती है, तो नहाने की इनकी व्यवस्था आप लोग खास करिए, ठीक है। तो ये नहाएंगी, अपने आप को तरोताज़ा करेंगी और फिर खाना खाती हैं सुबह के। तो कैसा लगा ये एपिसोड दोस्तों ज़रूर बताइएगा। अब मैं बाहर नीचे जाने वा-, बाहर जाने वाला हूँ। नीचे देखिए ये बच्चे, छोटे छोटे बच्चे, सब बच्चे बाहर निकले हुए हैं। ये देखिए उड़ भी नहीं पा रहे इसमें से कुछ छोटे ही ये है, नेस्ट आउट हुए हैं, और माँ बाप इनको खाना खिलाने यहीं पर आते हैं कई बार। एक और मटकी में दोस्तों यहाँ पर अंडा मुझे दिखा है, तो अंडे बहुत सारी मटकियों में है, लेकिन मैं शायद आपको दिखा पाऊँ नहीं दिखा पाऊँ, because दोस्तों यहाँ पर जो है लकड़ी लगी है जिससे मुझे थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। तो दोस्तों मास भाई से बात हुई कि ये जो म्यूटेशन वाली फिंचेज होती है उनको कैसे पहचाने, तो दोस्तों इनकी फे-, फेशियल मार्किंग और कलर थोड़े से अलग-अलग होते हैं, जिसपे से इनको पहचाना जाता है कि कौन सी वन बी है या टू बी है। ये फिंचेज के प्राइस इस हिसाब से डिफाइन होते हैं। बाकी बेंगलाइज फिंच तो बिल्कुल देखने में अलग होती है, फोस्टरिंग के लिए बेस्ट रहती है, चाहे आप कोई भी फिंच रखें ये आपको बच्चे बड़े करके फटाफट दे देगी, ठीक है। मेल मेल भी जोड़ा लगा दे, फीमेल फीमेल भी जोड़ा लगाती है। तो I hope दोस्तों आप लोगों को ये एपिसोड अच्छा लगा होगा। चलिए इसी जानकारी के साथ आज का एपिसोड हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। मिलते हैं अगले से एक्साइटिंग एपिसोड में। चल तब तक के लिए लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।